गाइस world cup का पहला क्वार्टर फाइनल मैच होने वाला है gaming Nazim versus Awesh Sheikh के बीच में। टोटल बेस्ट ऑफ फाइव के पांच मैचेस होंगे, इनमें से जो पहले तीन मैच जीतेगा वही होगा इस गेम का विनर। और यहाँ पर गाइस जो पहला मैच है वो स्टार्ट हो चुका है। पहले मैच के अंदर जो टर्न है वो gaming nazim को मिली और ब्रेक भी काफ़ी ईजी वाला मिला है, यानी कि हमें पहले ही मैच के अंदर ब्रेक टू फिनिश भी देखने को मिल सकता है। उसके बाद टॉप लेफ्ट में सिंपल शॉट खेली, अगेन से टॉप लेफ्ट में खेलेंगे और अपने बाकी के पक्स भी ओपन करेंगे। भाई ने काफ़ी सारे पक्स अपने यहाँ पर ओपन कर लिए हैं और इसी के साथ एक अच्छी शॉट खेली और रेड भी कवर कर ली। उसके बाद गाइस यहाँ पर नाजिम भाई जो है वो यहाँ पर क्लोज हो जाते हैं तो कनेक्शन शॉट खेलने का ट्राई कर रहे थे और भाई ने यहाँ पर शॉट मिस कर दी, तो स्ट्राइकर फाइनली आ चुका है अवेश शेख के पास। अवेश के यहाँ पर जितने भी पक्स हैं भाई सारे ओपन है, मतलब पहला मैच भाई इजीली विन कर सकते हैं। गलती से ही सही जो कि नाजिम भाई ने की थी और उसका पूरा पूरा फ़ायदा उठाएंगे अवेश शेख। मतलब इनके सारे पक्स ओपन है, बस इनको सिंपल जो है पक्स को पोर्ट करना है, कोई इनडायरेक्ट शॉट खेलने की ज़रूरत नहीं और ना ही कोई रिस्क लेने की ज़रूरत है भाई को। पहला मैच तो भाई बैठे बैठाए अवेश शेख को यहाँ पर मिल चुका है।
रुको बेटा रुको, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं, अगर आपके आईडी में कॉइन्स नहीं है या जेम्स नहीं है तो एक काम करो, टेलीग्राम पर सर्च करो carrom pool Store और यहां ज्वाइन करो। अगर कॉइन्स, जेम्स और वर्ल्ड टॉप करना चाहते हो तो आप ये चांस मिस मत करो।
बस यहाँ पर सिर्फ एक ही पक है जो कि थोड़ा सा फंसी हुई है, बॉटम लेफ्ट की तरफ है, लेकिन उसको भाई इजीली निकाल सकते हैं। अभी टॉप राइट में खेल रहे हैं तो स्ट्राइकर पहले टॉप को हिट होगा, फिर लेफ्ट में हिट होगा और उसके बाद यहाँ पर ये पक को ओपन कर लेगा कुछ इस तरीके से। और लास्ट वाली जो पक है उसको बॉटम लेफ्ट में खेलेंगे तो यहाँ पर अवेश शेख भाई जो है पहला मैच ईजिली बैठे बैठाए भाई विन कर चुके हैं। और उसके बाद गाइज यहाँ पर जो दूसरा मैच है वो भी फाइनली स्टार्ट हो चुका है। दूसरे मैच के अंदर जो टर्न है वो भी अवेश शेख को मिलेगी, तो मतलब अभी उनको दिखाना है भाई अपना गेम प्ले। तो यहाँ पर ये इनडायरेक्ट ब्रेक करने का ट्राई कर रहे हैं और भाई ने बहुत ही अच्छे तरीके से ब्रेक किया। उसके बाद यहाँ पर टॉप लेफ्ट के लिए खेला एक सिंपल कनेक्शन शॉट और उसके बाद टॉप राइट के लिए। तो गाइस क्या यहाँ पर हमें ब्रेक टू फिनिश देखने को मिलने वाला है, तो चलिए देखते हैं भाई। दो दो पक सेट कर दिए भाई ने। उसके बाद यहाँ पर टॉप राइट में खेल रहे हैं, आ, बहुत ही अच्छी शॉट थी। उसके बाद यहाँ पर टॉप लेफ्ट में खेल रहे हैं और बीच वाले जो पक्स हैं उनको निकालने का ट्राई कर रहे हैं लेकिन नहीं निकाल पाए और अगेन से ट्राई कर रहे हैं भाई, ट्राई अगेन कर रहे हैं बॉटम राइट में, लेकिन अगेन से नहीं निकाल पाए। और लास्ट वाली पक रहती है और दोनों पक्स क्लोज है, लेकिन फिर भी भाई बॉटम लेफ्ट के लिए ट्राई किया था काफ़ी अच्छा, लेकिन भाई ने शॉट मिस कर दी और स्ट्राइकर फाइनली आ चुका है नाजिम भाई के पास। जिस तरीके से पिछला मैच नाजिम भाई ने बहुत ही ईजिली मतलब जो है अपने ओपोनेंट को दे दिया था, बिल्कुल ईजी वाला ये वाला मैच उनको मिला है। ये वाले बोर्ड को ईजिली नाजिम भाई जो है वो क्लियर कर सकते हैं, इनको डिफिकल्ट शॉट्स खेलने की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं मेरे ख्याल से। लेकिन भाई क्या ही फॉल होने से बचे हैं, मतलब यार किस्मत इनकी थोड़ी सी लड़खड़ा रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर से गाइस खेल रहे हैं टॉप राइट में और ओपोनेंट की पक को सामने से हटा दिया ताकि अपनी पक को वहाँ पर खेल सकें और लास्ट वाली जो पक रहेगी उसको बॉटम राइट में खेलेंगे। और इसी के साथ गाइस यहाँ पर जो दूसरा मैच रहेगा वो यहाँ पर gaming nazim भाई जो है वो विन कर चुके हैं। और गाइस यहाँ पर जो पॉइंट्स हैं वो भी फाइनली एक एक अगेन से बराबर हो चुके हैं। और गाइस यहाँ पर जो सॉरी तीसरा मैच है वो भी स्टार्ट हो चुका है। तीसरे मैच के अंदर जो टर्न है नाजिम भाई को मिली थी और काफ़ी अच्छा ब्रेक भी किया। उसके बाद एक काफ़ी अच्छी कनेक्शन शॉट खेली है भाई ने और उसके बाद यहाँ पर खेल रहे हैं टॉप राइट में और उसके बाद बॉटम लेफ्ट में और ऊपर वाले पक्ष निकालने का ट्राई कर रहे हैं। सेम टॉप लेफ्ट में खेलकर और टॉप वाली पक को निकालने का ट्राई कर रहे थे, लेकिन मेरे ख्याल से भाई ने क्लोज कर दिया उल्टा खुद को। तो ये वाला मैच तो गाइज हमें ब्रेक टू फिनिश देखने को मिल सकता है यार, क्योंकि दो तीन जो पक्ष रहते हैं बिल्कुल ईजी है, लेकिन लेकिन भाई ये नाजिम भाई से बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं था कि आप इतनी ईजी सी शॉट मिस करेंगे। और नाजिम भाई ने बहुत ही अच्छा ब्रेक टू फिनिश का जो चांस था वो मिस कर दिया और अभी यहाँ पर नाजिम भाई जो है वो प्रॉब्लम में आ सकते हैं, क्योंकि एक बार फिर से उन्होंने जो है ना बोर्ड पूरा क्लियर करके अपने ओपनर को दे दिया और उनके सारे पक्स भी ओपन है। यानी कि अभी टॉप लेफ्ट में खेल रहे हैं, बॉटम राइट की तरफ जो दो पक्स हैं भाई उसको भी इजीली निकाल सकते हैं रेड को खेलकर। पहले ये बॉटम राइट में खेल रहे हैं, ये वाले पक को यहाँ पर से क्लियर कर रहे हैं। अभी रेड को टॉप राइट में खेलकर जो लेफ्ट की तरफ दो पक्स है भाई उनको भी इजीली निकाल सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से भाई ने निकाला है। और इसी के साथ गाइज यहाँ पर जो तीसरा मैच है वो अवेश शेख भाई ने बहुत ही अच्छे तरीके से फिनिश किया और तीसरा मैच विन कर चुके हैं और दो एक के साथ लीड में चल रहे हैं भाई। नाजिम भाई को यहाँ पर कमबैक की ज़रूरत है और नाजिम भाई को अगर गेम को बेस्ट ऑफ फाइव में लेकर जाना है तो भाई ये वाला मैच तो ज़रूर जीतना होगा। तो अवेश शेख को ब्रेक मिला है, ब्रेक थोड़ा सा डिफिकल्ट है स्ट्रेट लाइन, इसलिए भाई जो है वो सिर्फ अपने पक्स ओपन करना चाह रहे हैं। नाजिम भाई के पास स्ट्राइकर तो आ गया है, लेकिन उनको कोई ना कोई शॉट ज़रूर खेलनी पड़ेगी, क्योंकि हमारे टूर्नामेंट का रूल है कि भाई आप स्ट्राइकर खाली नहीं छोड़ सकते। और इस रूल का पूरा फ़ायदा उठाया है अवेश भाई ने और यहाँ पर अपने सारे पक्स भी ओपन करवा लिए और ये वाला मैच इजीली फिनिश भी कर सकते हैं। अभी टॉप राइट में खेल रहे हैं और अगर ये वाला मैच ये जीत जाते हैं तो भाई सेमीफाइनल्स में इनकी जगह पक्की हो जाएगी, क्योंकि पाँच में से आपने पहले तीन मैच जीतने होते हैं और ऑलरेडी अवेश शेख जो दो मैचेस विन कर चुके हैं, क्योंकि जो भी प्लेयर ये वाला मैच जीतेगा भाई वो जाएगा carrom pool world cup 2023 के सेमीफाइनल्स में और ये पहला सेमीफाइनल्स का जो प्लेयर है वो आज हमें मिलने वाला है। गाइस कल मैच किसका होगा वो आगे चलकर वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को बताऊंगा दूसरा सेमीफाइनल मैच किसका होने वाला है। बाकी यहाँ पर गाइस टॉप राइट के लिए एक डबल कनेक्शन शॉट खेलने का ट्राई किया और काफ़ी अच्छी शॉट, और इसी के साथ गाइस अवेश शेख जो है तीन एक के साथ ये मैच जीत चुके हैं। और गाइज आज का जो लास्ट बेस्ट ऑफ फाइव तो नहीं कहेंगे, लेकिन लास्ट जो पांचवा मैच है वो स्टार्ट हो चुका है। पांचवें मैच के अंदर जो टर्न है वो नाजिम भाई को मिली और नाजिम भाई ने ब्रेक भी कर लिया, काफ़ी ईजी वाला ब्रेक था। उसके बाद टॉप लेफ्ट के लिए एक ज़बरदस्त बाइक ने कनेक्शन शॉट खेले, बिल्कुल ज़बरदस्त शॉट थी यार। उसके बाद यहाँ पर भाई ने काफ़ी अच्छे तरीके से थोड़ा सा क्लोज थे, बॉटम लेफ्ट के लिए खेलने का ट्राई कर रहे थे, शॉट बहुत ही ज़बरदस्त थी लेकिन किस्मत थोड़ी सी ख़राब, जिसकी वजह से नाजिम भाई जो है वो शॉट शॉट तो मिस नहीं की, सॉरी, वो स्ट्राइकर फोल्ड कर गए और यहाँ पर स्ट्राइकर फाइनली आ चुका है अवेश शेख के पास। गाइज अगर आप लोगों को नहीं पता तो भाई मैं बता दूं, जल्दी से बताऊंगा, आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करूंगा कि भाई इस वीडियो के नीचे आपने कमेंट करना है, कमेंट में आपने अपनी यूज़र आईडी लिखनी है और किसी भी एक आइटम का नाम लिखें जो carrom pool के ऑफिशियल वेब शॉप पर चल रही हो और जिसका प्राइस दो डॉलर या उससे कम हो, उसका नाम आप कमेंट में लिख दें, क्योंकि आप टूर्नामेंट का जो गिव अवे है उसके साथ शामिल हो जाएंगे। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो भाई आप विनर नहीं बन पाएंगे। बाकी गाइज यहाँ पर सिर्फ दो पक्स रहते हैं भाई के, उसके बाद यहाँ पर खेल रहे हैं टॉप लेफ्ट में। लास्ट वाली जो पक रहेगी उसको भी टॉप लेफ्ट में खेलेंगे। और इसी के साथ यहाँ पर जो लास्ट मैच है वो भी Awesh Sheikh भाई जो विन कर चुके हैं। तो Awesh Sheikh जो है वो सेमीफाइनल्स में भी क्वालिफाई कर चुके हैं और इन्होंने gaming nazim को चार एक से हरा दिया है। और पॉइंट्स टेबल में भी Awesh Sheikh जो है फिफ्थ पोजीशन पर है। नाजिम भाई पहले टॉप सिक्स प्लेयर से बाहर हो गए थे, लेकिन इसके बाद दोबारा से टॉप सिक्स प्लेयर्स में आ चुके हैं। और कल का जो दूसरा सेमीफाइनल मैच होगा वो होगा jamot वर्सेस आयशा अजीज़ के बीच में। बहुत ही ज़्यादा मज़े मज़ा आने वाला है। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर सेट करके रखना। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।